हिंदू और हिंदुत्व का नारा Mahatama Gandhi का सहारा। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ वंदना। जी हां, यूपी में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं जिसकी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है और अब इस यूपी विधानसभा चुनाव के मैदान में Mahatama Gandhi की एंट्री हो चुकी है और वो एंट्री और कोई नहीं बल्कि राहुल गांधी ने किया है। और अब राहुल गांधी के इस एंट्री के बाद Keshav Prasad Maurya ने अभी जमकर हमला बोला है और हिंदू और हिंदुत्व का उन्होंने अंतर बताया है। तो क्या कुछ कहा है Keshav Prasad Maurya ने अपने इस बयान में, आइए हम आपको बताते हैं विस्तार से। यूपी में चुनावी सरगर्मियों के बीच हर दिन नए नए नारे आ रहे हैं, एजेंडे बदल रहे हैं, चेहरे बदल रहे हैं। जी हां, हिंदू हिंदुत्व की बहस छिड़ी हुई है। जिन्ना के बाद अब Mahatama Gandhi की भी चुनावी बयानबाजी में एंट्री हो चुकी है। हालांकि इसकी शुरुआत की थी कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने। राहुल गांधी ने जयपुर की महंगाई रैली से हाल ही में एक बड़ी लकीर खींची थी। राहुल ने हिंदू और हिंदुत्ववादी का फर्क बताते हुए बीजेपी को घेरा था। राहुल ने खुद को तो हिंदू ही बताया था, साथ ही ये भी समझाया था कि कौन लोग हिंदू हैं और कौन हिंदुत्ववादी। राहुल ने कहा था Mahatama Gandhi हिंदू थे जबकि गोडसे हिंदुत्ववादी था। जी हां, राहुल गांधी ने अपने एक बयानबाजी के दौरान मोदी को गोडसे से तुलना की थी और आगे क्या कुछ कहा था आइए हम आपको बताते हैं। राहुल गांधी ने कहा था, हिंदू सत्य को ढूंढता है, उसका रास्ता सत्याग्रह है, पूरी जिंदगी सच को ढूंढने में निकाल देता है। Mahatama Gandhi ने आत्मकथा लिखी माई एक्सपीरियंस विथ ट्रूथ, मतलब पूरी जिंदगी उन्होंने सत्य को समझने के लिए ही बिता दी और अंत में एक हिंदुत्ववादी ने उनकी छाती में तीन गोली मारी। जी हाँ, तो कुछ इस तरह राहुल ने Mahatama Gandhi का नाम लेकर हिंदू और हिंदुत्ववादी का फर्क समझाया था। और साथ ही राहुल ने कह दिया कि हिंदुत्ववादी अपनी पूरी जिंदगी सत्ता को खोजने में लगा देता है और 2014 से जो पार्टी सत्ता में है वो हिंदुत्ववादी है। यानी राहुल ने साफ कहा कि जो लोग गांधी के हत्यारे थे वो हिंदुत्ववादी थे और जज जो सत्ता में है वो हिंदुत्ववादी है, लिहाजा इन्हें सत्ता से बाहर करना है। इस तरह राहुल ने इस नारे को चुनावी एजेंडा बना लिया। राहुल का ये मुद्दा जोर शोर से उठ रहा है। राहुल ने ये भी ये नारा भले ही जयपुर की रैली से दिया था, लेकिन उसके बाद कांग्रेस ने इसके सहारे बीजेपी के खिलाफ पूरा कैंपेन ही चला दिया। इतना ही नहीं बल्कि यूपी चुनाव में भी इसे कांग्रेस का हथियार माना जा रहा है। राहुल गांधी जब अमेठी की पद यात्रा में शामिल होने पहुंचे तो यहाँ भी उन्होंने अपना फोकस इसी बात पर कहा। राहुल ने अमेठी की धरती से नारा दिया कि जो सच्चाई के लिए लड़े वो हिंदू है और जो नफरत फैलाए वो हिंदुत्ववादी है। तो कुछ इस तरीके से एक तरफ जहां राहुल गांधी ने हिंदू और हिंदुत्व का फर्क समझाया, तो वहीं दूसरी ओर अब यूपी के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya का भी एक बयान सामने आया है। तो यूपी के जो उप मुख्यमंत्री हैं Keshav Prasad Maurya ने कहा है कि जैसे माँ यशोदा के नंदन और माँ देवकी के नंदन एक है, वैसे ही हिंदू और हिंदुत्व एक है। तो यूपी के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya का यही कहना है कि हिंदू और हिंदुत्व एक है। तो कहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी ने हिंदू और हिंदुत्व को अलग-अलग बताकर मोदी पर अपनी बयानबाजी की, मोदी पर जमकर हमला बोला है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहे News4Nation. धन्यवाद।